अधिक ठंड के कारण बढ़ रहा बच्चों की पढ़ाई पर भी असर। शीत लहर के साथ पढ़ेगा पाला आठवी तक के स्कूल अब चौदा तक बन नौवे से बावी तक ट्राइमिंग बदली। उत्तर प्रदेश में मौसम अब किसानों के लिए दिक्कत खड़ी करेगा। प्रदेश में अब शीत लहरी के साथ पाला भी पढ़ेगा। आंचुलेक मौसम वग्यान केंद्र ने इस बारे में चेतामी जारी की है। 24 घंटे के दौरान यानि शुकरवार की रात चुर्क और कानपूर सब से ठंडे रहे। इन दोनों स्थानों पर रात का तापमान प्रमशा दो-दो डिग्री से एंसिस दर्श किया गया है। राजगानी लखनों में नियूंतम तापमान चार डिग्री तक लुड़क गया। पर रात का पारा 1.5 से 3 डिग्री तक कम दर्श किया गया है। पर एलिकानी उन्तम तापमान दो डिग्री से दर्श किया गया है। सोन भद्र में तापमान 2.2 डिग्री तक लुड़क किया है।